Hello student, Shiv coaching classes में आपका स्वागत है और आज का टॉपिक है क्लास इलेवेंथ एनसीईआरटी Math में चैप्टर फर्स्ट समुच्चय। अगला पार्ट है हमारा उपसमुच्चय के प्रकार। उपसमुच्चय और उपसमुच्चय कितने प्रकार के होते हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। इससे पहले प्रीवियस वीडियो को यदि आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले डियर स्टूडेंट चर्चा करने वाले हैं उपसमुच्चय। उपसमुच्चय क्या होता है कि यदि दो समुच्चय हमारे पास दिया गया है तो समुच्चय क्या होता है आपको पता है कि सुवस्तुओं के परिभाषित समूह को समुच्चय कहते हैं। और उपसमुच्चय क्या होता है कि यदि हमारे पास कोई भी दो समुच्चय दिया गया है, समुच्चय को किससे दर्शाते हैं? कैपिटल लेटर से, और उसके अवयव को स्मॉल लेटर से दर्शाते हैं। यदि हमारे पास कोई दो समुच्चय है, यदि पहला समुच्चय एक दो तीन चार पाँच छः इस प्रकार दिया गया है और समुच्चय बी में अवयव इस प्रकार हो जो समुच्चय ए के ही हो, क्या हो? समुच्चय ए के अवयव ही हो, जैसे कि दो तीन चार। अब देखिए जो बी में अवयव हैं वो केवल और केवल समुच्चय ए के ही अवयव हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि दो तीन चार इसमें भी है और दो तीन चार इसमें भी है, किंतु समुच्चय ए में क्या है? One two three four five six छह अवयव हैं, किंतु बी में केवल और केवल तीन अवयव हैं। जो अवयव हैं केवल और केवल समुच्चय ए के अवयव हैं, बाहर के कुछ अवयव नहीं है। तो इसका परिभाषा यही कहता है कि यदि हमारे पास कोई दो समुच्चय है तो समुच्चय ए के जो अवयव हैं वही समुच्चय बी के अवयव होना चाहिए। यानी समुच्चय बी के जितने भी अवयव हैं यदि समुच्चय बी में मिल जाए, समुच्चय बी का अवयव समुच्चय ए में मिल जाए तो वो क्या कहलाता है? समुच्चय बी उपसमुच्चय कहलाएगा समुच्चय ए का। क्या कहलाएगा? समुच्चय बी उपसमुच्चय कहलाएगा समुच्चय ए का। तब आप इसे इस प्रकार लिखेंगे कि समुच्चय बी क्या है? उपसमुच्चय है, यानी सबसेट है। तो उपसमुच्चय को बोलते हैं इंग्लिश में सबसेट। तो इसे इस प्रकार दर्शाएंगे कि बी सबसेट है किसके? ए की। इसका मतलब होता है उपसमुच्चय सबसेट। तो इसे पढ़ते हैं बी उपसमुच्चय है ए का, और जो अवयव हैं दो तीन चार इसके बराबर भी है। बराबर है कैसे? मतलब कि जैसे इसमें तीन अवयव हैं तो वही अवयव ए है। तो इसे इस प्रकार भी दर्शा देंगे कि जो बी का अवयव है ए के बराबर भी है और क्या है, उपसमुच्चय भी है। तो डियर स्टूडेंट उपसमुच्चय तो आपको क्लियर हो गया होगा कि यदि हमारे पास कोई दो समुच्चय है जैसे कि यहाँ पर ए समुच्चय और बी, यानी जो बी के अवयव हैं वो ए का ही अवयव है, तो ए का ही अवयव है, तो इस प्रकार ये बी हो जाएगा, उपसमुच्चय कहलाएगा, यानी केवल और केवल समुच्चय ए के अवयव हैं, तो इस प्रकार बी सबसेट है ए का। तो इसका परिभाषा हो जाएगा, यदि दो समुच्चय इस प्रकार हो कि बी का प्रत्येक अवयव समुच्चय ए में हो तो बी का एक क्या हो जाएगा, बी को ए का क्या कहते हैं, उपसमुच्चय कहते हैं, सबसेट कहते हैं। चलिए अगला टॉपिक क्या है हमारा, अगला टॉपिक है उपसमुच्चय। वास्तविक तथा उचित उपसमुच्चय किसे कहते हैं? वास्तविक और उचित उपसमुच्चय इसे बोलते हैं प्रॉपर सबसेट। क्या बोलते हैं? प्रॉपर सबसेट बोलते हैं। अब देखिए यही एग्जाम्पल वास्तविक तथा उचित उपसमुच्चय कहलाता है कि यदि मान लीजिए इस प्रकार है कि थोड़ी इसका डिफरेंट है कि मान लीजिए हमारे पास ए अवयव है, ठीक है, बी अवयव में इस प्रकार है वन टू थ्री फोर, ये हमारा समुच्चय बी में इस तरह अवयव है, और समुच्चय ए में हमारे पास अवयव है वन टू थ्री। क्या है, समुच्चय ए में हमारे पास अवयव है वन टू थ्री। यहाँ पे आप थोड़ी समझिएगा कि किस प्रकार ये होगा। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं डियर स्टूडेंट कि जो यहाँ पे अवयव है यानी बी में क्या है एक दो तीन चार, किंतु ए में है एक दो तीन, तो ये क्या कहलाएगा, ए इसका वास्तविक तथा उचित उपसमुच्चय कहलाएगा। कैसे? क्योंकि इसका परिभाषा क्या कहता है कि बी के अवयव यानी समुच्चय बी के ऐसे अवयव हों जो कि समुच्चय ए में वही वही अवयव हों, किंतु एक अवयव ऐसा हो जो कि समुच्चय ए में अनुपस्थित हो, तब हम समुच्चय ए को वास्तविक तथा उचित उपसमुच्चय कहते हैं। मतलब कि समुच्चय ए में सभी अवयव हो किंतु एक अवयव ऐसा हो जो कि समुच्चय बी में हो किंतु ए में न हो, तब वह कहलाता है समुच्चय बी का समुच्चय ए जो है उचित तथा वास्तविक उपसमुच्चय कहलाएगा। तो आप समझ गए होंगे उचित उपसमुच्चय और क्या बताए हैं उपसमुच्चय, उपसमुच्चय और उचित तथा वास्तविक उपसमुच्चय। अब देखिए यदि दो समुच्चय ए और बी इस प्रकार हो कि ए का प्रत्येक अवयव, क्या हम बताए हैं कि ए का प्रत्येक अवयव बी का अवयव हो किंतु बी का कम से कम एक अवयव ऐसा होना चाहिए जो ए में ना हो, तब वह क्या कहलाता है, उचित उपसमुच्चय कहलाता है। इतना आपको क्लियर हो गया होगा। अब बता रहा हूं समष्टि समुच्चय। समष्टि समुच्चय को इंग्लिश में बोलते हैं यूनिवर्सल सेट्स। यूनिवर्सल सेट्स का मतलब ये होता है, यूनिवर्सल सेट्स को दर्शाते हैं यू से। मान लीजिए हमारे पास कोई समुच्चय यू इस प्रकार है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, आठ, नौ, इस प्रकार हमारे पास अवयव हैं। और कोई समुच्चय इस प्रकार है कि उसी के अवयव हो दो, तीन, चार, पाँच, छह। और फिर तीसरा समुच्चय इस प्रकार है बी बराबर एक, दो, नौ, पाँच। अब देखिए, तब यू क्या है? यू कहलाएगा यूनिवर्सल सेट। मतलब कि कई बार क्या होता है कि एक समुच्चय इस प्रकार दिया रहता है जिसके कई सारे उपसमुच्चय होते हैं। क्या होते हैं? जिसके कई सारे उपसमुच्चय होते हैं। तब जिसके कई सारे उपसमुच्चय होते हैं तो वही क्या कहलाता है? यूनिवर्सल सेट। इसे यू से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पे इन दोनों का यूनिवर्सल सेट कहलाएगा यू. ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा? Universal set. अब देखिए, उपसमुच्चय तो हम बता दिए कि यदि हमारे पास इस प्रकार दिया रहेगा तो ये उपसमुच्चय कहलाएगा, किंतु यदि कोई समुच्चय ए इस प्रकार दिया गया है कि two three sorry two four five six इस प्रकार दिया गया है, यानी बी में कोई अवयव है ए और बी, तो देखिए ए में ऐसा कोई अवयव नहीं है जो कि बी में हो, तो ना तो ए बी का उपसमुच्चय कहलाएगा, ना तो बी ए का उपसमुच्चय कहलाएगा, वही वही अवयव होना चाहिए। तो इस प्रकार हम देखे हैं समष्टि समुच्चय, वास्तविक समुच्चय और उपसमुच्चय। अब आगे देखिए, यदि किसी मान लीजिए कोई पर समुच्चय दिया गया है, यदि उसका उपसमुच्चय ज्ञात करना है, तीन दिया गया है, एक दो तीन, तीन अवयव दिया गया है, तो किसी भी समुच्चय के कैसा पता चलेगा कि कैसे पता चलेगा आपको कि इसके कितने उपसमुच्चय होंगे, तो इसका एक फार्मूला होता है टू के पावर एन, टू के पावर एन उपसमुच्चय होते हैं। यदि यहाँ पे तीन है, एक दो तीन अवयव हैं, तो एन का मतलब होता है अवयवों की संख्या, तो यहाँ पर हो जाएगा टू के पावर थ्री, यानी कितने होंगे, तो आठ अब सॉरी आठ उपसमुच्चय होंगे। तो देखिए फाई को क्या बोलते हैं, फाई को रिक्त समुच्चय बोलते हैं। तो सभी उपसमुच्चय में फाई जरूर लगाएंगे, क्यों? क्योंकि इसको सभी समुच्चय में एक रिक्त समुच्चय होता है। तो यदि इसका उपसमुच्चय निकालेंगे तो इसे इस प्रकार दर्शाएंगे, लिखेंगे कि ए के सभी उपसमुच्चय, ए के सभी उप समुच्चय यदि निकालेंगे तो फाई सभी में होता है। क्यों? क्योंकि ऐसा कोई भी समुच्चय नहीं है जो कि रिक्त के, यदि रिक्त समुच्चय ना हो, रिक्त समुच्चय वह होता है। तो इसके कितने उपसमुच्चय बन सकते हैं, तो फाई एक बन सकता है, एक भी उपसमुच्चय हो सकता है, और यहाँ पे दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है। अब देखिए एक दो भी हो सकता है, एक दो, दो तीन भी हो सकता है, यहाँ पे दो तीन, एक तीन भी हो सकता है और लास्ट में ये एक दो तीन भी हो सकता है। तो इस प्रकार इसके उपसमुच्चय निकल आएंगे। तो ये एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश किया हूँ। तो इस प्रकार हम इस वीडियो के माध्यम से देखे हैं उपसमुच्चय, वास्तविक तथा उचित उपसमुच्चय, समष्टि उपसमुच्चय और उसके कुछ उदाहरण। आशा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगला वीडियो में हम इससे कुछ संबंधित क्वेश्चन लेकर आएंगे। तो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, डाउट कमेंट में जरूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।